वाट इस पॉफेक्शन, वाट एक्सिलेंस इस, H.V.O. प्रेजेंट्स वाच्च मैन, मैं डी-सी से उच्छना चालता हूँ, कैसे, आखिर कैसे आप बना सकते हो इतना बहतरीन शो, जिसको देख के, बोलने का मन करें, क्या बात, क्या बात, क्या बात, तो आज हम लोग करने वाले हैं, वेब स्रीज रिव्यू ऑफ वाच्च मैन, डी-सी वालो, मारवग उठीको टिप्स दे ही दो, अरे यार, जोक सपार शुरू करते हैं, वेब स्रीज रिव्यू नहीं, बहुता लोग यहीं से बुछ साओके भागेंगे, वेब चलिए शुरू करते हैं, अगर आप यह सोच रहे हैं, कि एक टिपिकल सुपर हीरो ड्रैमेटिक शो है, तो आप बिल्कुल गलत हैं, जिसमें कि एक हीरो होगा, एक विलन होगा, उनके बीच में फाइट होगी, खतम, बट नहीं, यहाँ पे हमारे समाज की सचाई को जागरित किया गया है, वाच में काफी सारे रियल इंसीडेंस को भी दर्शाता है, तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं, इस वेब सरीज के प्लॉट की, जो की गजब है, तो यह बात है 1921 की, जब अमेरिका में वाइट्स और ब्लैक के बीच में वार च्रीट हुई थी, जहाँ पे वाइट्स ने ब्लैक्स पर हमला कर दिया था, और बहुत सारे ब्लैक्स मारे गए थे, बहुत क्रिवेल सिचुवेशन थी वो, जैसे कि इंडिया में कास्ट सिस्टम है, जहाँ पे लोगों को बहुत डिफरेंस का सामना करना पड़ता है, वैसे ही अमेरिका में कलर सिस्टम है, वैसे ही अमेरिका में रैशन नेजन है, जहाँ पे वाइट ब्लैक के बीच में डिफरेंस क्रिया जाता है, यहाँ पे एक फैमिली है, जो की अपने आपको बचाने की कोशिश कर रही है और वो लोग एक गाड़ी में बैठने की कोशिश करते हैं बट वहाँ पे जगे की कमी की वज़े से वो अपने बच्चे को उस गाड़ी में बैठा देते हैं अब उस बच्चे के पास में एक letter है और उस letter में क्या लिखा हुआ है ये आपको जाना है तो web series को देखना होगा अब वो गारी चल चुपी है अब वो बच्चा बच्चता है कि नहीं बच्चता है ये तो आपको web series में ही पता चलेगा बट यहां पे एक और चीज़ का जिक्र हुआ है वेतनाम वार अमेरिका कैसे जीत गया वेतनाम वार लिटरिल कैसे जीत गया ये भी जाने के लिए वेब स्रीज देखनी होगी डॉक्टर मैनहेटन है जो की इतने पावर्फुल है कि उनको गॉड़ भी बोल सकते है मतलब बहुत जादा पावर्फुल क्रियेचर है ये तो अब हम लोग बात करते हैं प्रेजेंट में चल रही स्टोरी की यहाँ पे एंजिला है जो की एक प्लीस डिटेक्टिव है अब बहुत सारे प्लीस आफसर पर एक अटैक हो चुका है वहाँ पे एंजिला का one of the best friend भी टैकल हुआ है अब उसके बच्चों की देखभाल एंजिला कर रही है अब एंजिला के पास ये case है क्योंकि एक terrorist group है जो कि उनकी city में बहुत बड़ी कोई planning रच रहा है बहुत बड़ी शादिश रच रहा है अब क्या होगा क्या एंजिला उनको पकड़ पाएगी क्या होने वाला है इस web series में आगे ये सब जानने के लिए तो आपको इस web series को ज़रूर देखना होगा मैं यहाँ पे order दे रहा हूँ मैं यहाँ पे suggestion नहीं दे रहा हूँ तो अब हम लोग बात करते हैं cinematography की तो मेरे को बहुत ज़ादा अच्छा लगा जब इन्होंने wild and wild fighting use किया वो बहुत थीक अच्छा scene था and fighting scenes बहुत well choreographed हैं और बहुत अच्छे से दर्शाय गये हैं इसके अलावा past और present और इसके अलावा past और present को भी बहुत अच्छे से दर्शाया गया especially जब एंजिला की backstory भी दिखाई जा रही थी वो भी देखके बहुत ज़ादा मज़ा आई अब हम लोग बात करते हैं background scores की literally salute literally salute क्या था यह हैं इतने बहतरीन इसके background scores हैं की मज़ा आगे सुनके मज़ा आगे सुनके मतलब बहुत अच्छे से even shots के साथ इसके background scores match कर रहे थे voices के साथ इसके background scores match कर रहे थे मैं क्या बोलूँ and scripting इसमें dialogue delivery हर चीज़ बहुत ज़ादा अच्छी थी अब हम लोग बात करते हैं direction point of view की तो इधर पे 9 episode है approximately 1 hour की run timing है starting की 2 से 3 episode आपको थोड़ा सा लग सकता है कि यह क्या चल रहा है यह थोड़ा सा negative है because आपको starting के 2 episodes या 3 episodes में थोड़ा सा समझने में problem हो सकती है इस web series को और इधर पर ही काफी सारे लोग quit कर सकते हैं इस web series को बट मेरी मानिये थोड़ा सा patience रपके पूरी web series देखिये आपने इतनी बहतरीन web series शायद ही पहले कभी देखी होगी अगर आपको इस web series को अच्छे से समझना है तो आपको watchman graphic novel by alan moray and dev पढ़नी होगी उसी के उपर based है ये novel और उस novel को पढ़ने के बाद आपके हर एक डाउट खतम हो जाएंगे इस web series से related इंडिया में ये web series hot star पर available है and hot star का premium subscription लेने पर आप इस web series को देख पाएंगे बट हिंदी में available नहीं है because hot star पर available है एक DC show है तो हिंदी में dubbing होने की इसके बहुत ही कम बलकि ना के बराबर ही chances है और मैं समझता हूँ कि जितनी भी mature audience है उनके लिए बनी है ये web series उनको already English में ही पसंद आएगी ये web series तो अब बात कर लेते हैं मेरी final ratings की क्योंकि मैं शुरुआत में ही अपने सारे के सारे opinions दे चुका हूँ ये one of the best web series है आपको जरूर देखनी चाहिए और मेरी final rating है इस web series के लिए तो मेरी final rating है इस web series के लिए 4.4 out of 5 की अगर आपको इस वीडियो पसंद आ रहा है और बेला है को जो पिता बादिची ये